Republic TV के खिलाफ दर्ज टीआरपी मामला निराधार। कोर्ट ने केस वापस लेने की दी अनुमति। उद्धव सरकार ने धमकी देकर तैयार किए थे गवाह। मुंबई की एक अदालत ने माना है कि उद्धव ठाकरे की सरकार में Republic TV के खिलाफ गवाहों को धमकाकर आधारहीन केस किया गया था। आप सभी को पता होगा उद्धव सरकार में किस प्रकार से कंगना रनावत हो, चाहे Republic TV और अर्नब गोस्वामी हो, इनके खिलाफ किस प्रकार की कार्रवाई हुई थी और उस समय जनता ने भी उस सरकार का विरोध किया था। लेकिन अब तो ये चीज़ें अदालत में क्लियर हो रही है कि उस समय जो कार्रवाई Republic TV पर की गई थी वो गलत थी, वो निराधार थी। उसमें जो गवाह हैं वो झूठे थे। गवाहों को दबाव बनाकर, उन पर प्रेशर बनाकर, उन्हें डर का डरा धमकाकर उन्हें जो कुछ बोलने के लिए मजबूर किया गया था। इस प्रकार की चीज़ें अपने आप में बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक है कि सरकारी तंत्र कैसे जो सच बोलता है उनका गला दबाने का प्रयास करता है, उन्हें चुप रहने के लिए बोलता है। और जो लोग आज नरेंद्र मोदी सरकार को तानाशाह बोल रहे हैं वो लोग तब बिल्कुल चुप थे जब शिवसेना की उद्धव ठाकरे सरकार तानाशाही कर रही थी, क्योंकि अर्नब गोस्वामी जो बोल रहा था, जो Republic TV बोल रही थी, उन्हें दबाने का प्रयास किया जा रहा था, गवाहों को दबाव बनाया जा रहा था। तो क्या वो तानाशाही नहीं थी? लेकिन उन्हें कोई तानाशाही नहीं बोलेगा और ना ही उनके विरुद्ध कोई आवाज़ उठाएगा। पर नरेंद्र मोदी सरकार तानाशाही है क्योंकि उसके उनके समय में कोई भी कुछ भी बोल सकता है। बड़े-बड़े मीडिया हाउस तो छोड़िए, छोटे-छोटे यूट्यूबर भी जो होते हैं, चिटपुंजिए जो होते हैं, ट्विटर पे कोई भी कुछ भी बोल सकता है इस सरकार को, लेकिन फिर भी इसी को तानाशाह कहा जाएगा। तो ये एक अपने आप में बहुत ही गंभीर मामला है। कोर्ट ने भले ही इस केस को ख़त्म करने के लिए अनुमति दे दी, लेकिन जिन लोगों ने इस केस में गवाहों पर दबाव डाले, गलत प्रकार से सरकारी मशीनरी का पावर का मिसयूज़ किया, उनके ऊपर कार्यवाही होनी चाहिए, जो शायद नहीं होगी। और कार्यवाही नहीं होना अपने आप में इन लोगों का मनोबल बढ़ाने जैसा है। तो केवल महाराष्ट्र की बात नहीं है, और भी राज्यों में ऐसा कुछ होता होगा, होता है या होता होगा, जो भी है वो तो हम नहीं बोल सकते, क्योंकि अगर हम बोलेंगे तो हो सकता है कि हम पर भी इस प्रकार की कोई कार्रवाई कर दी जाए। इसलिए प्रशासन को चाहिए, कोर्ट को चाहिए कि केवल ये मामला खारिज ना किया जाए, बल्कि जिन लोगों ने इस मामले में गलत काम किया, गवाहों पर दबाव बनाए, गलत तरीके से केस किया गया, आवाज़ दबाने का प्रयास किया गया, उन सब के ऊपर उचित कार्रवाई होनी चाहिए, तभी इस प्रकार के गलत कांड रुक सकेंगे। अन्यथा केवल महाराष्ट्र नहीं, देश के अन्य राज्यों में भी ये सब कुछ हो सकता है, या हो सकता है कि वो ऑलरेडी हो रहा हो।